JEE Main 2023 पहले अटेम्प्ट के बच्चों के लिए आंसर की रिलीज़ कर दी गई है, रिस्पॉन्स शीट भी रिलीज़ कर दी गई है एंड काफ़ी सारे बच्चे response sheet and answer key को मैच करके अपने मार्क्स काउंट कर चुके हैं। एंड उनके मन में एक मेजर डाउट कि भैया मेरा इतना मार्क्स आ रहा है तो मेरी Percentile कितनी रहेगी एंड इस बार के Cut-off क्या रहेंगे। तो हम लोग हर एक चीज़ें अभी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। मीन्स जितने भी एग्जामिनेशन 24 जनवरी से लेकर फर्स्ट फरवरी के बीच में हुए शिफ्ट वन शिफ्ट टू के हर एक शिफ्ट का हम लोग डिटेल्ड में मार्क्स वर्सेस Percentile जो कि एक्सपेक्टेड है हम लोग वो डिस्कस करने वाले हैं। Because ये एग्जैक्ट नहीं हो सकता, because हमने काफ़ी सारे बच्चों से बात की हुई है, तो आप मान सकते हैं ऑलमोस्ट एक्यूरेट मान सकते हैं। एंड यहाँ पे आपका फाइव से टेन मार्क्स का एरर आ सकता है आपके फाइनल रिजल्ट मीन जो भी आपका रिजल्ट आएगा उसमें पाँच या दस मार्क्स ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं एंड डिटेल में हर एक शिफ्ट का मार्क्स वर्सेस Percentile डिस्कस कर रहे होंगे। चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखने वाले हैं 24 जनवरी शिफ्ट वन, 24 जनवरी शिफ्ट टू, 25 का भी है shift one shift two, 29 shift one shift two and इसके आगे के जो भी एग्जामिनेशन है उनका भी है, परेशान मत होइए, लास्ट में हम लोग वो भी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो जो भी बच्चे 24 जनवरी शिफ्ट वन वाले थे एंड शिफ्ट टू वाले थे, इन दोनों का पेपर ऑलमोस्ट सिमिलर लेवल का आया हुआ था, ईजी लेवल का पेपर था ये। तो आप देख सकते हो नाइन्टी नाइन परसेंट यहाँ पे अराउंड 182 के आसपास बनने के चांसेस बन रहे हैं। In case of 24 January shift one, 24 January shift to में 180 के आसपास 99 Percentile बनने के चांसेस बन रहे हैं। And in case of 25 January shift one, 178 के आसपास एंड बाकी के शिफ्ट का भी आपको इजीली शो हो रहा होगा। 175 में 25 जनवरी शिफ्ट टू का है, 29 जनवरी शिफ्ट टू का 165 है एंड 29 जनवरी शिफ्ट टू का 170 मार्क्स के अप्रॉक्स आपका 99 Percentile के आसपास बन रहा होगा। पाँच छह मार्क्स ऊपर नीचे हो सकता है, वो आपको मैं अभी क्लियर कर दे रहा हूँ। इन केस ऑफ बातें करें 98 Percentile के लिए तो आपको शो हो रहा होगा 162 पे 24 जनवरी शिफ्ट वन का है एंड बाकी के भी शिफ्ट का आपको ईजिली शो हो रहा होगा। इन केस ऑफ 97, 96, 95, 94, 93 सभी Percentile के लिए शो हो रहा है। एंड जो भी आपके मार्क्स आने हैं, जिन भी मार्क्स के आसपास आपके आ रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए आपका 24 जनवरी शिफ्ट टू है एंड आपका मार्क्स आ रहा है 95 के अप्रॉक्स, तो आपकी अराउंड 93 Percentile बनने के चांसेस बन रहे हैं। I think clear हो गया होगा, आप ऐसे देख सकते हो। मान लीजिए आपका एग्जामिनेशन 25 जनवरी शिफ्ट टू का है, आपका मार्क्स आ रहा है 110 मार्क्स के आसपास, तो आप यहाँ देख सकते हो 94 के आसपास आपका बनने के चांसेस रहेंगे। तो यहाँ तक सबको क्लियर हो गया होगा, आप हर एक शिफ्ट का Percentile वाइज देख सकते हो। एंड आगे भी डिस्कस कर लेते हैं, तो यही सिमिलर है 24 जनवरी शिफ्ट वन से लेकर 29 जनवरी शिफ्ट टू तक का। यहाँ पे 92, 91, 90, 85, 80, 75, 70 Percentile तक भी काउंट किया गया। तो आप देख सकते हो in case of 24 January shift one 95 मिल जाएगा, सॉरी 95 मार्क्स में 92 Percentile मिल जाएगा, 70 Percentile में 43 मिल जाएगा, और भी Percentile दी गई उनके मार्क्स ये आपको शो हो रहा है। मीन्स जो भी ये बॉक्सेस में है वो आपके मार्क्स हैं, Percentile के लिए वहाँ पे मेंशन किया गया है। In case of 24 January shift two 92 Percentile आपको अराउंड 92 मार्क्स के आसपास मिल जाएगा, 91 Percentile 87 मार्क्स पे, 90 Percentile 80 मार्क्स पे। तो आपको सबके लिए शो हो रहा होगा, आप इजीली देख सकते हो। ठीक है, आप पूरी टेबल अराउंड आराम से एनालाइज कर सकते हो वीडियो को पॉज करके। आगे बढ़ते हैं एंड अब आपका 30 जनवरी शिफ्ट 1, 30 जनवरी शिफ्ट 2, 31 जनवरी शिफ्ट 1, 31 जनवरी शिफ्ट 2, 1 फरवरी शिफ्ट 1 एंड 1 फरवरी शिफ्ट 2 सभी का Percentile वर्सेस मार्क्स दिया हुआ है। तो अगर आपका 99 Percentile के लिए 30 जनवरी शिफ्ट 1 में 176 मार्क्स के आसपास चाहिए, 30 जनवरी शिफ्ट 2 में 192 मार्क्स के आसपास चाहिए, in case of 31 January shift 1 186 marks के आसपास, यहाँ पे 170 के आसपास है, 185 के आसपास है, आप देख सकते हो सभी चीज़ें यहाँ पे आपको डिटेल में शो हो रही होगी। 98, 97, 96, 95, 94, 93 सभी परसेंटाइल्स के लिए यहाँ पे आपको मेंशन है, आप आराम से चेकआउट कर सकते हो। आगे देखते हैं, आगे आपका 92, 91, 90 एंड आपका 70 Percentile तक के लिए आपको मेंशन होगा, आप देख सकते हो टेबल के अंदर। एंड हर एक शिफ्ट के लिए 30 जनवरी शिफ्ट 1, शिफ्ट 2, 31 जनवरी के लिए भी, 1 फरवरी के लिए भी आपको आराम से शो हो रहा है। जैसे मान लीजिए 90 Percentile है तो आपको अगर आपका मार्क्स 80 मार्क्स के आसपास आ रहा है तो आपका 30 जनवरी शिफ्ट 1 में 90 Percentile के आसपास आने के चांसेस बन रहे हैं। रिस्पेक्टिव शिफ्ट्स का भी दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं चलिए, तो फर्स्ट ऑफ ऑल काफी सारे बच्चों को मन में डाउट कि भैया Cut-off क्या हो सकते हैं। तो पास्ट ईयर के Cut-off दिए गए हैं 22 का, 21 का, 20 का, 19 का। तो इस साल का मैं यहाँ पे आपको दिखा दे रहा हूँ। तो इस साल भी जनरल के अंदर 90 Percentile के आसपास, 90 से लेके 89 Percentile के आसपास आपका Cut-off जाने के चांसेस है। इन केस ऑफ ईडब्ल्यूएस तो इस बार भी 67 Percentile के आसपास Cut-off जाने के चांसेस हैं। ओबीसी एनसीएल का एट मैक्स 70 Percentile के आसपास Cut-off जाएगा। एससी की बातें करें तो अराउंड 50 Percentile के आसपास, एसटी का 40 Percentile के आसपास Cut-off जाएगा। In case of PWD 0.5 Percentile के आसपास Cut-off जाएगा। तो हमने मार्क्स वर्सेस Percentile शो कर दिया, तो आप देख सकते हैं हर एक चीजें दी गई हैं। एंड लास्ट में आते आते गेटिंग कॉलेजेस, मींस कॉलेजेस के लिए भी यहाँ पे शो रहा है, आप देख सकते हो ऑलरेडी हमने इसके रिगार्डिंग एक वीडियो भी बना रखा है। इन केस बात करें लास्ट में रिजल्ट डेट, तो भैया कब तक रिजल्ट आएगी, तो आपका रिजल्ट 8 से लेकर 10 फरवरी के बीच में आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा है, because answer की काफ़ी जल्दी रिलीज कर गई है, तो आपका रिजल्ट भी काफ़ी जल्दी आने के चांसेस है। कुछ भी और अपडेट निकल के आएगी हम लोग आपको हर एक चीज़ में अपडेट कर रहे होंगे। मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। हम लोग मिलते हैं आगे के वीडियोस में। बाय एंड स्टे सेफ, जय हिंद एंड सभी को ऑल द बेस्ट.